दोस्तो यह है इंफिनिक्स का नया स्मार्टफोन इंफिनिक्स 08i जो इंडिया में लाउंच हो चुका है इंफिनिक्स ब्राइन जो है इसने काफी बार हमें इंप्रेश किया है बढ़िया स्पेसिफिकेशन लेके आया है लेकि इस बार ये जो handset launch किया हुआ है 08i वैसे नाम तो 0 है लेकिन किसी भी angle से ये hero से कम नहीं है इसका pricing है 14,999 रुपीस वैसे ये introductory pricing है अब ये जो pricing है 14,999 रुपीस ये सुनने के बार हो सकता है कि आप मैंसे काफी लोग सोच रहे होंगे कि जो pricing है काफी जादा है maybe जो interest है वो शायद थोड़ा सा कम हो गया होगा लेकिन मैं आपको तीन चीज के बारे में बताने वाला हूँ इस handset को जो तीन specifications है उसके बारे में बताने वाला हूँ जिससे आपका जो interest है वो फिर से high हो जाएगा ये जो smartphone है Infinix 08i ये 8GB RAM के साथ में आता है 128GB internal storage space दिया हूआ है दूसरी चीज इसमें Mediatek Helio G90T Octa-Core processor का उप्योग किया गया है जो कि एक powerful chipset है गेमिंग के लिए बहुत ही बढ़िया है और तीसरी और important चीज इस handset को जो display है ये 90Hz refresh rate सपोर्ट करता है और एक और bonus feature भी मैं आपको बता देता हूँ इस पर side fingerprint sensor दिया हूआ है तो दोस्तो Infinix 08i Infinix का नया hero देखते रहे है तो दोस्तो ये देखे इस प्रकार की box packing है Infinix 08i और यहां से आपको थोड़ा बहुत idea मिल गया होगा कि जो design pattern है diamond shape का follow किया हूआ है इंट्रस्टिंग चीज़ यह है कि यह 90Hz refresh rate वाले display के साथ में आता है आपको एक smooth gaming experience मिलेगा और in general also जो performance है वो काफी smooth होगा इसमें Mediatek Helio G90T Octa-Core processor का उप्योग किया गया है अब यह खास करके gaming use के लिए बनाया हूआ है और भी भैतर बनाया हूआ है और यह liquid cooling technology के साथ में आता है दोनों combination इस handset को काफी हद तक थंडा रखने वाले है 8GB RAM है 128GB internal storage space है 4500 mAh की battery है 33W super fast charging supported है लेकिन देखते हैं कि box में क्या मिलता है 48MP quad camera setup है dual cameras front side पर दिया हूआ है तो in general जो handset का specification से काफी impressive है pricing है 14999 रोपीस specifications के हिसाब से मुझे नहीं लगता कि लोग pricing को लेकर ज़्यादा complaint करेंगे तो यह लिजी unboxing मैंने शुरू कर दी है box के अंदर आपको यह handset मिलने वाला है इसको पर यह frame लगा हूआ है जैसे कि दूसरे infinix smart phones के साथ में होते है तो यहाँ पर जो key specifications है जो मैंने आपको box के ओपर दिखाया वो यहाँ पर दिया हुआ है तो इसे मैं निकाल देता हूँ और handset इस प्रकार का दिखता है यह देखे वही same design pattern diamond cut design pattern यहाँ पर भी follow किया हुआ है अब यह दो color options में available है फिलाल देखते हैं कि इसके अलावा box में हमें क्या-क्या मिलता है तो यह देखे USB to USB type C data cable यह X charge charger वजह हैं से 33 watt support करता है fast charging लेकि इन box में 18 watt का charger दिया हुआ है यह देखे यह है sim tray ejector pin यह screen guard भी box के अंदर दिया हुआ है यह कुछ stickers box के अंदर दिया हुआ है अगर आप चाहें तो इसे smartphone के उपर या फिर जो silicone case है इसके उपर चिपका सकते हैं Infinix X clip के बारे में जान करिए आपको इस booklet में मिल जाएगी और यह है warranty booklet और यह है user manual सबसे पहले तो जो silicone case है इसे मैं इसके उपर लगा देता हूँ ताकि आपको idea मिल जाएगा कि यह किस प्रकार का लड़ने वाला है यह जो silicone case है handset को production provide करेगा और जो handset का look and feel है वो किसी भी तरीके से बिगरता नहीं है जैसा यह silicone case के साथ में दिखता है वैसे ही यह बिना silicone case के साथ में भी दिखता है यह देखिए यह लिजिए sim tray को मैंने eject कर दिया है triple slots के साथ में आता है आप एक dedicated micro SD card यहाँ पर use कर सकते है maximum 256 GB का तो इस पर diamond glass design pattern दिया हुआ है अगर आप camera की तरफ ध्यान दे तो यह जो camera module है यह lozenge shaped का है तो वही same diamond cut pattern follow किया हुआ है यह handset silver color का है यह जो भाग है यह matte finishing के साथ में है थोड़ा सा shiny feel इसमें दिया हुआ है और यह जो भाग है यह भी matte finishing के साथ में है लेकिन यह rough finishing के साथ में आता है तो overall एक impressive design pattern यहाँ पर infinix ने दिया हुआ है और यहाँ पर देखिए infinix लिखा हुआ है इस handset के एक और खासित यह है कि side fingerprint sensor दिया हुआ है जो कि बहुती fast और accurate है इसमें face unlock का भी option दिया हुआ है जो camera को module है यह काफी हद तक अंदर है थोड़ा सा भार की तरफ आता है curvy design है पकड़ने में यह handset comfortable है इसका जो frame है यह silver color का है अगर यह भी इसी परकार के mat finishing के साथ में होता तो और भी बहतर लगता overall pricing के साब से जो look and feel है एकदम premium किसम का है और अच्छी बात यह है कि यहाँ पर audio jack भी दिया हुआ है handset का performance बहुत ही अच्छा है यह 8GB LPDDR 4X RAM के साथ में आता है 128GB storage space है अब यह जो storage space है इसका performance कैसा है तो यह जो storage space है इसका read speed है तकरीबन 380 MB per second और write speed है 259 MB per second जो की बहुत ही बढ़िया है तो storage की quality pricing के साब से best है यह handset dual volty voice over wifi और OTG support करता है display की quality काफी अच्छी है धूप में भी यह बढ़िया तरीके से visible है 6.85 inches का full HD plus resolution वाला display है dual punch wall है जिसमें dual cameras दिया हुआ है 20.5 is to 9 का aspect ratio है और इस display की unique चीज़ यह है कि यह 90 Hz refresh rate support करता है आपको एक बहुत ही smooth experience मिलने वाला है इसके अलावा यह 180 Hz touch sampling भी support करता है खास करके gaming में यह काफी काम में आ सकता है screen to body ratio भी काफी बढ़िया है 90.1% का 480 nits brightness है इसके पहले कि मैं आपको इसके performance के बारे में बता हूँ कि यह जो chipset है कि इतना powerful है जो camera है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ क्योंकि camera भी इसमें काफी interesting है यह 48 megapixel का AI quad camera setup के साथ में आता है जो primary camera है अफकोर्स 48 megapixel का है 8 megapixel ultra wide angle lens 2 megapixel depth sensor है और एक AI lens दिया हुआ है वैसे जो camera setup है ऐसा लगता है जैसा कि 5 cameras है वैसे 4 cameras है प्लस यह जो चीज आप देख रहे हैं यह quad LED flash है यह दिखे इस प्रकार का है camera का interface और यहाँ पर आपको super night mode मिलता है जो night shots के लिए बहुत ही बढ़िया है bokeh, beauty, AI camera जिसमें wide angle mode है 1x है मतलब कि normal mode और 2x zoom option भी दिया हुआ है video mode है जब कभी आप video mode में जाते हैं तो यहाँ पर दिखे एक option दिया हुआ है यह जो option है इससे आप ultra steady mode को activate कर सकते हैं ultra steady mode से आपको बहुत ही smooth footage मिल जाएगा मैं आपको यह sample दिखाता हूँ इसमें gyro और EIS 3.0 algorithm का उप्योग किया गया है तो बहुत ही बढ़िया stabilization आपको मिल जाएगा लेकिन मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि यह जो smartphone है यह 4K videos शूट कर सकता है तो देख सकते हैं कि यहाँ पर जो resolution है वो change हो गया है यह हो गया है 1080p मतलब कि यह जो ultra steady mode है यह आप maximum 1080p में use कर सकते हैं तो camera में बहुत सारे options दिया हूँ है मैं आपको कुछ sample shots बताता हूँ यह देखे यह है night shot और अगर आप इस night shot के तरफ ध्यान दे तो काफी बढ़िया काम किया है इस smartphone ने खास करके pricing के साब से काफी अच्छा है और यह देखे यह कुछ random shots मैंने shoot किया हूआ है यह है मेरा selfie shot, selfie भी बहुत बढ़िया खीच लेता है वैसे front side पर dual selfie camera दिया हूआ है जो 16 megapixel और 8 megapixel का है और यह जो front camera है यह भी dual LED flash के साथ में आता है खास करके dark condition में आप इस selfie light का उप्योग कर सकते हैं यह दिखे यह है एक और selfie यह भी काफी बढ़िया आ गया है यह मैंने portrait mode में shoot किया हूआ है camera की quality काफी impressive है in fact इस handset की ही नहीं Infinix के ज़ादा करके जो smartphones है इनकी जो camera quality है काफी बढ़िया रेती है यह दिखे यह एक और shot है यह भी काफी impressive आ चुका है जो color reproduction है बहुत ही बढ़िया है skin tones काफी अच्छे हैं और जो background blurring है वो भी काफी impressive है और यह भी काफी अच्छा आ गया है जो background blurring पर अगर आप ध्यान दे तो काफी impressive है यहाँ पर यह जो shot है बहुत ही rich किसम का लगता है colors एकदम natural है यह दिखे यह है एक और shot जहाँ पर मैंने यह जो tree है इस पर focus किया हुआ है और जो background है वो blur हो गया है यह वाला भी काफी impressive shot है तो camera quality काफी impressive है social networks पर share करने के लिए अच्छा है और अगर आपको इसे computer पर download करना है तो वहाँ पर भी आपको बढ़िया quality मिलने वाला है और इस handset का उपयो करके आप 48 megapixel में भी shoot कर सकते हैं यह 48 megapixel वाला shot यह देखिए यह है wide angle shot यह मैंने 1x में shoot किया हुआ है और यह 2x में shoot किया हुआ है OS की बात करें तो यह latest Android 10 version run कर रहा है out of the box XOS Dolphin version 7.0.0 और यहाँ पर आपको exactly जो smartphone का specifications है उसके बारे में जानकारी मिल जाएगा एक और अच्छी चीज मुझे Infinix की यह लगी कि यह e-warranty card के साथ में आता है तो यहां से आप यह e-warranty card है इसे activate कर सकते हैं मान लिजे अगर handset में कुछ problem होता है तो यह e-warranty card है यह काफी काम में आता है आपको paper लेके जाने की जरुरत ने पड़ेगी चलिए अब चेक करते हैं कि इस handset में जो helio G90T Octa-Core processor का उप्योग किया गया है 12NM FinFit technology का उप्योग कर रहा है इसका performance कैसा है यह geek bench score जो मुझे मिला हुआ है काफी अच्छा है और मैं इस पर कुछ games खेल के बताता हूं N2D benchmark का फिला तो मैं उप्योग नहीं कर रहा हूं ग्राफिक्स बहुत ही अच्छा है और जो gameplay है काफी smooth है जैसे यह जो smartphone है इसमें multi-dimensional liquid cooling system का उप्योग किया गया है जो कि 4 degrees से लेकर 6 degrees तक जो temperature है core temperature उसे control में रखता है तो यह जो game है फिलाल तो बहुत ही smoothly चल रहा है तो इस game को मैंने तकरीबन 10-15 मिनिट तक खेला है और कोई भी lag मुझे नजर नहीं आया और जो handset है थोड़ा सा warm हुआ है इतना कुछ ज़्यादा heat up नहीं हुआ है तो जो liquid cooling है काफी हद तक temperature को control में रखने वाला है आप काफी देर तक इस smartphone पर high end games खेल पाएंगे जैसे की call of duty लिए काम करता है इसके अलावा आप slow motion videos at 960 fps में भी shoot कर पाएंगे इस handset में 4500 mAh की battery है और ये 33 watt fast charging सपोर करता है लेकिन box में 18 watt का fast charger दिया हुआ है अगर आपके पास 33 watt का fast charger है तो आदे घंटे में आप तकरिवन 0 से 70% तक इस handset को चार्ज कर पाएंगे मतलब की आसानी से एक घंटे के अंदर ये handset full charge हो जाएगा 33 watt charger के साथ में लेकिन box में 18 watt का charger दिया हुआ है जहां तक battery life का सवाल है 4500 mAh आपको आसानी से 1.5 से 2 दिन का battery life दे सकता है mixed usage के तहत तो दोस्तों ये है Infinix 08i Infinix का नया hero pricing है 14,999 रूपीस लेकिन ये जो pricing है ये limited period के लिए है introductory pricing है जहां से आप इसे खरीद सकते हैं उसका link मैंने वीडियो के description में या तो फिर जो comment section है जो पहला comment है उसमें दिया होगा ये smartphone आपको कैसे लगा comments के मादिम से मुझे जरूर बताईए इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहे हैं